हेलो गाइज वेलकम बैक टो इली ट्रेस्लिंग तो गाइज आज भी हम एवल्यू कंपनी और न्यूजूपाइन प्रेस्लिंग इन दोनों ही कंपनी हो काफी बड़े और काफी सारे अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं और गाइज आज इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं कि हाली मोई न्यूजपाइन प्रेस्लिंग के इवेंट याने कैपिटल कोलीजन के उपर जाकर एवल्यू सूपरस्टास ने क्या किया जिसके साथ ही हम जानने वाले है किस वीक की डायमाई शो की विवर्शिप क्य इस वीक की डायमाई शो की विवर्शिप की और जानते हैं कि इस वीक की डायमाई शो की विवर्शिप क्या रही तो गाइज अगर आपने हमाई चैनल के उपर इस वीक की डायमाई शो का रिवी वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि हम इस वीक की डायमाई शो बात करी, इस वी कीडियामाइशो की स्थाफशब की, तो इस वी कीडियामाइशो की स्थाफथ उसकी मखाबली करीब necesita 1.8% जादा बढ़ dalग बढ़ चुकी है, जो देखा दूधं काफी मटा बढ़ चुकी है और यहाँ पर इसके पहले टायाम हाई शोउ को तो एकटीज के अंदर थीक टाक सा जंप है और इस्वी पोजिशन पर आता है जो के पहले भी 36 पोजिशन पर दी था जिससे के हम समझ सकते हैं कि इस वी के डायमाइश ओ एक बहुत ही बड़ा डायमाइश ओने के बावजूद भी इस वी की डायमाइश ओकी विवर्शिप रेगुद्ध डायमाइश ओकी तरह आ रही है जिस पर अहां आगे बढ़ते हैं और बाथ करते हैं हमार एगली अपडेट की और जानते हैं किस अफते के एए उलु कमपनी की टॉफ ओ रंकिंस क्या है तो आपको तो पता ही होगा कि एए उलु कमपनी अंदर वेंस और लॉस रिकॉड की हूँ क्योंकि किसी भी सूपर स्टार की विन लॉस रिकॉर्ट की ऊपरी आगे चले को रूँ सूपर स्टार को अपने डिविजन की चैंपेंशिप के लिए चैंपेंशिप के लिए चैंपेंश करने का मुका मिलता है तो गाइज एए विल्यू कमपनी के टेग टेग टेम डिविजिन के टॉफ फव रैंकिंग्स के अंदर नमबर पाच पर आते है ब्रायन डेंसन और जॉन मॉसली, नमबर चार पर आते है जॉन सिल्वर और एलेक्स रनल्स, नमबर दीन पर आते है गंड क्लब, नमबर दो पर पर आते है पाओरो सॉप्स और इकी स्टार्स और नमबर एक पर आते है FTR और स्टिल है हमारे एए विल्यू कमपनी के वर्ल्ड टेग टेग टीम चैंपियंस जुरा से इस्प्रेस यानि के जंगल बॉय अलू चासुरस पर यही अगर यहां पर हम बात करें एए विल्यू क कोंपनी के सिंगल स्मे में डिविजिन के टॉफ फव रंकिंगंग यही है इस वीक की जिस्ट फव रंकिंग पर आपका क्या कहना ही आप मुझे गमेंट करकर बताईये पर गाइज अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारा यगल में अपदेट की और जानते है Gesetz चाहली में होई नू जिपान प्रोइस्टिंग के शो याने कैपिटल कॉलिजिन की उपर क्या हुआ और उस शो की उपर जाकर एविल्यू कंपणी के सूपर स्टास ने क्या किया तो गाईज अगर आप काफी दिनों से एविल्यू कंपणी को फॉलो कर रहे हैं तो आपको पत कि हमें एविल्यू कंपणी के कही साथी सूपर स्टास इस शोकी उपर जाकर रिसल करते वह दिखाए दिये हैं जैसे के जोन मोक्स ली, एडी किंस्टन और ब्रोडी किंग और हम इस वीडियो के अंदर उससे के बारे में बात करें वाले हैं और हम जानने वाले हैं कि KPW की Superstars को जानते हैं, इसलिए उनके बारे में बताना, यह मुझे लगता है कि थोड़ा फार टाइम वेस्ट करना है, इसलिए में उनके बारे में बात नहीं कर रहा, और यही अगर यहाँ पर हम बात करें इस Capital Collision Pay-Per-View की, तो guys हमें इस चो की उपर सबसे पहला मैच, जो के AUU Company और New Japan Pro Wrestling, इन दोनों Superstars की बीच में देखने हो मिला था, वो था Brody King vs Minoru Suzuki, जो मैच देखा जाए, तो एक बहुत ही बड़ी आए मैच था, और guys इस मैच के शुरुआत में, Minoru Suzuki ने इस मैच के अंद थोड़ी फार कॉमेडी की, जहाँ पर Minoru Suzuki की करकर, और Brody King का मज़ा को मेंट पर kick-out कर देते, जो देखकर, Brody King काफी frustrated हो रहे थे, और इसी चीज़ का फायदा उठा कर, Minoru Suzuki की Brody King की पर अपना finisher लगाने के लिए गए, लेकिन Brody King ने सिरिवर्स कर दिया, और Minoru Suzuki पर अपना finisher, याने के back superlex pile driver लगा कर, यहाँ पर Minoru Suzuki की पिन करकर, Brody King ने मैच मिला था, जिसके अंदर A.L. Company और Superstar Involveld था, वो मैच था Tomohiro Ishii vs Eddie Kingston, और अगर यहाँ पर हम बात करी इस मैच की, तो guys अगर आपने हमाए चैनल के उपर इसके पहिर New Japan Pro Wrestling के एक show का review video देखा होगा, तो आपको पता होगा किस मैच के लिए backstory क्या थी, क्योंकि तब Eddie Kingston ने Tomoh काफी dominant करे थे, और हम यहाँ पर देख पा रहे थे, कि Eddie Kingston अपनी injury सेल करने के लिए अपने आपकी उपर पट्टी बान करा आए थे, पर चाहिए दिसी वज़े से इस मैच के शुरुआत में Eddie Kingston खुल कर रेसल नहीं कर पा रहे थे, इसलिए finally Eddie Kingston अपना IPAC निकाल दिया, जिसक मैच के अंदर इन दोनों सूपरस्टास के तरफ से बहुत ही बड़ा बड़ा अमोज देखने हो मिले, और देखने में यहाँ पर रेसा ही लग रहा था, कि यहाँ पर दो भाई एक दूसरी खिलाफ लड़ रहे हैं, क्योंकि इन दोनों की wrestling style बिल्कुल similar है, लेकिन अगर य बहुत ही बड़ा है मैच के बाद, आट ओफ नोवेर, एडी किंस्टन ने टोमुरु इशी की उपर अपना finisher spinning backfist लगा दिया, लेकिन टोमुरु इशी ने इस मैच के अंदर एडी किंस्टन इउपर अतना brutal attack किया था, कि यहाँ पर एडी किंस्टन टाइम रहे ते टोमु इस मैच कितना बड़ी आए मैच था, लेकिन इसके बाद हमें surprisingly शो क्यूपर, फॉर्मर AWU superstar यानि कि लियो रश अपने return करते भी दिखाए दिये, और यहाँ पर आकर बाते करते लियो रश ने कहा कि लियो रश ने कहा कि लियो रश को रसल करने के लिए क्लियर नहीं किया, पर जब भी कभी Dr. Leo Rush को रसल करने के लिए क्लियर करने वाले है, तब Leo Rush New Japan Pro Wrestling को चेंज करकर रखने वाले है, जो बात यहाँ पर Leo Rush ने कही, तो देखना पड़ेगा कि Leo Rush रसल करने के लिए क्लियर कभ होते है, पर इस सब के बाद finally ने हमें शो के main event के अंदर, हिरुशी तान दिया क्योंकि अगर आपने हमाई चैनल के उपर लास्ट NJPW के शो का रिवी वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि वहाँ पर विलोस्प्रे और जॉन मॉस्प्री बीच में क्या हुआ था और इसलिए यहाँ पर यहाँ पर मैच शुरू होती विलोस्पी जॉन की उपर और एक टैम के लिए हिरुशी तनाषी ने जूस रोबेंसट में को साइड मे लगा दिया और जॉन मॉस्पी विलोस्प्रे गॉस्प्री को साइड मे लगा दिया जिसके बाद हम इस मैच के अंदर जॉन मॉस्प्त कर सामने आते वी दिखाए दिये जो कि कही सारे पर इसके बाद यहां पर इन दोनी सूपरस्टाइद को देखे के लिए मज़ा रहा था पर इसके बाद यह मैच एक बहुत ही बड़ीया मैच चला और अगर आप जारा सा भी नुजपाइन प्रोस्टिलिंग को फॉलू करते हैं तो आपको पता होगा कि नुजपाइन प्रोस पर इसे बाद यहां पर इसमेच के बाद अगर यहां पर हम बात करें इस मैच की विनर की तो फाइनली इस मैच के आखिर में हिरोशी तनाशी ने रिंग के बाहर एक टेबल लगा दिया और जूस रोबिंसन ने रिफ्र्यू को आगे कर दिया जिससे विलास्पर रिस्ट ए जूस रोबिंसन ने विलास्परी को पिन कर दिया जहां पर फिर एक बार विलास्परी का पेर रोप की नीचे था पर फिर एक बार यहां पर रिफ्री ने विलास्परी के पेर को नहीं देखा और यहां पर थ्री काउंट कर दिया जिससे कि जूस रोबिंसन ने मैच जीत च इन तीनों को विदा इन दंधर दिया है जिसे कि जूस रोबिंसान ने प्रूर है जो बात यहां पर जूस रोबिंसान ने कहीं और ईसे के साथ यόσ ओफेर चला गया जूशो देखा जाए तो एक बहुत तहरा ज़ला जये किHS अ ठाहिए जो अपर उफेर जाने के पर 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 बता है और आपका क्या कहना है या आप मुझे करकर बता है और यही सब चीजे थी जो इस साल की नुज़ेपाइन प्रोईस्लिंग कैपिटल कुलिजन शोग्यों पर हुई जो मुझे तो बहुत पसंद आया है पर अब देखते हैं कि पर यहीं मिलकर कितने बड़ी आइमाचिस कर पाते हैं पर गाई जैसे ही एक न्यूज रूमर और अपडेट और एक शो का रिवीव पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना पर अब में मिलता है अगली वीडियो के अंदर पर तब तक स्टे हेल्दी स्ट यूण कितने हैं पर प्ली, चैनल झाले हैं पर अब में रिल्वाराइब कहाँ भूली लिएगार लिए बड्याराइब कर अच्छी ऑने सब्सक्ते हां अजय कि च्षब शीए हमारे वीडियो कर तो तो फिए खली ऽे लिए वेवीडियो कि अजय टीडियो कर प्याराइब